नमस्कार दोस्तों स्वागत थे आप सभी का इस YouTube चैनल में दोस्तों कल से खतम होगी शनी की साड़े साथी इन राशी वालों को मिलेंगी अपार खुशियां ही खुशियां भगवान शनीदेव अब 12 राशियों में से कुछ राशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गए हैं जिसे अब इन राशी वालों के जीवन की सभी दुख दर्द और कश्ट मिटने वाले हैं और इन राशी वालों के जीवन में अब आने वाली है भगवान शनीदेव के आशीरवाद से अपार खुशियां ही खुशियां जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों वो खुश नसीव और भागिशारी राशियां कौन कौन सी हैं जिनको भगवान शनीदेव अब बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त कराने वाले हैं उन राशी वालों का जीवन अब बदलने वाला है इस वीडियो में हम आपको उनी कुछ राशीयों के बारे में बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्यूंकि ये वीडियो इन राशी वालों के लिए बहुत ही महत्वपून रहने वाला है दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले भगवान शनी देव के सचे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी कर दें कमेंट वॉक्स में जै शनी देव अविश्य लिखी जिससे भगवान शनी देव का आशीरवात आपको सीधे प्राप्त हो सके और साथ ही साथ अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करें जिससे समय समय पर इसी प्रकार की मैत्वपोर्ण ज्यानवर्दक वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और जादा से जादा लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेर करें तो बात करते हैं उन भागिशाली राश्यों के बारे में जिनको भगवान शनी देव का आशिर्वात अब मिलने वाला है अपार खुशियां ही खुशियां मिलने वाली है चलिए शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हिंदु धरम में काफी सारे देवी देवताओं की मानेता है आपको बता दे कि इन देवी देवताओं में से एक नाम शनी देव का भी आता है भगवान शनीदेव सरवोच नयायदीश है और भगवान शनीदेव अनुचित कारे करने वालों को समय पर धंड भी देते हैं शनी देव सूर्य पुत्र हैं और करम फल के दाता माने जाते हैं और आपको बता दे कि मोक्षु को प्रधान करने वाले एक पात्र भगवान शनी देव ही है शनी देव को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर गबराहट होती है लेकिन सज बात तो ये है कि शनी देव प्रकृ पाप करते हैं दूसरों को मुक्सान पहुचाते हैं भगवान शनी देव उनी को दंड देते हैं आपको बता दे भगवान शनी देव की क्रिपा से 12 राशियों में से कुछ राशी वालों पर होने वाली है भगवान शनी देव की क्रिपा भगवान शनी देव बहुत अधिक उन पर प्रसन हो गए है अब इन राशी वालों के जीवन में किसी भी चीज की कोई कमी नहीं रहेगी आपको बता दे भगवान शनी देव अब इन राशी वालों पर अपनी अतियतिक क्रिपा बरसाने वाले हैं जीहां दोस्तों इस प्रभाव से इन राशी वालों के जीवन में अब आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां जीहां दोस्तों आपको बता दे भगवान शनी देव की विशेश क्रिपा इन राशी वालों पर होने वाली है भगवान शनीदेव की कृपा से इन राशी वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं इन राशी वालों को भगवान शनीदेव के आशीरवात से अपने जीवन में अनेको प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली हैं जिसे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों जिन खुशनसीब भागिशाली राशीों के बारे में हम बात कर रहे हैं उन खुशनसीब और भागिशाली राशीों पर भगवान शनीदेव की क्रिपा होने वाली है उन खुशनसीब और भागिशाली राशों में से जो पहली राशी आती है वो राशी है मकर राशी, मकर राशी वालों को बता दे आपके उपर भवान शनीदेव की अपार कृपा दृष्टी बनी रहेगी जिससे इने धनेलाब प्राप्ती होने की संभावना है, आपको बता इस राशी के लोगों को व्यापार और व्यावसाय में व्रिधी होगी, जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरकी मिलेगी, जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाते हैं या पढ़ाई करना चाते हैं उन लोगों को विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना बन रही है साथ ही साथ इस राशी के लोगों की आय में व्रिधी होगी जो लोग व्यापारी है उनको व्यापार में जादा मुनाफ़ा होने की संभावना बनी हुई है आप अपने सभी कार्य को सफलता पूरवक पूरा करेंगे भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा मकर राशी वालों आपके उपर बन रही है जिसे आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अपार खुश्या ही खुश्या जिसे मकर राशी वालों आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो है मेश राशी मेश राशी वालों को बता देगी भगवान शनीदेव की कृपा से आप लोगों के लिए समय बहुती अब अच्छा आने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव आपके उपर बेहत प्रसन है आपके मान, समान और प्रतिष्टा में व्रिधी होगी मेश राशी वालों जिसकी वज़े से ही समाज में आपकी प्रशन्सा की जाएगी और आपको बता दी भगवान शनीदेव की क्रेपा से आपको अब सफलता की नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपनी जीवन में आगे बढ़ेंगे आपको बता दी जो भी आपकी कार्य रुके हुए थे वे अब समय पर पूरे होने लगेंगे आपको बता दी जो भी कार्य आप शुरू करना चाते हैं उस कार्य को भी आप सफलता पूर्वक कर पाएंगे जी हाँ दोस्तों भगवान चनीदेव के आशिर्वात से आपके आय के साधनों में व्रिदी होगी भगवान चनीदेव के आशिर्वात से आपको धनलाव प्राप्ती के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे आपके घर परिवार में खुश्नुमा माहूल रहेगा साथी साथ आप नया वाहन या मकान खरीदनी को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो ये योजना आपकी अविशे ही सफल होगी। चनी देव की विशेश कृपा मेश राशी वालों आपके उपर बन रही हैं समय अब आपके पूर्णता पक्ष में हैं समय का आप भरपूर लाव उठाएं और समय को अपने हाद से ना जाने दें। जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है विरिशव राशी। के लाब धनलाब और बड़ी सफलताओं की प्राप्थी होने वाली हैं। दोस्तों, आपके परिवार और जीवन साथी का पूरा सयोग प्राप्त होगा, आपकी मदुर्वानी की वज़े से आपके सभी कार्य पूरे होंगे, भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा आपके उपर बनी हुई है, जिसकी वज़े से आपकी धन समध जो भी परेशानिय हैं, सभी परिशानिया दूर होंगी, और साथी साथ जो भी कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे, वे कार्य अब आपके सफलता पूर्वक पूरे होंगे, आपको बता दे, भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा व्रिशब राशी वालों आपके उपर बन रही है, आप दिन दुगनी, राच चौगनी तारक्य करेंगे, आपके जीवन में आगे बढ़ेंगे, आप अपनी सफलता हों कि अब जंडे गार देंगे, जिससे दुनिया अब आपका जलवा देखेगी, कहना गलत नहीं होगा भगवान शनीदेव की आशिरवाद से, अब आपके लिए समय बहुती अच्छा साबित होने वाला है, जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है, वो है कन्या राशी, दोस्तों कन्या राशी वालों को बतादी, भगवान शनीदेव की विशेष क्रिपा आपके उपर बनी हुई है, कन्या राशी वालों साथ साथ वेतन विद्धी के भी पूरे योग बन रहे हैं। प्रेम संबन्द मजबूत होंगे आपके सभी कार्य सफलता पूर्वक पूरे हो जाएंगे। आपकी समिस्त मनो कामनाएं पूरी होगी और भगवान शनी देव के आशिर्वात से अब आपको अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाब, धनलाब और सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है जिससे कन्या राशी वालों आपका जीवन बदर जाएगा। जीहां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है सिंग राशी जीहां दोस्तों सिंग राशी वालों को बता दे भगवान शनी देव की कृपा से ही आपके लिए समय अब बहुत ही बैतरीन होने वाला है। आपको बता दे आपको ना केवल मान समान मिलेगा बलकि समाज द्वारा आपकी काफी तारीफ भी की जाएगी। इसके अलावा आपको अपने जीवन में ऐसे नए अवसर मिलने वाले हैं जिससे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा। जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव की क्रिपा आपके उपर बन रही है। इसके साथ ही आपको काफी धनलाब भी होगा। जब एक तरफ परिवार में खुश्यों का माहोल बना रहेगा वहीं दूसरी तरफ व्यापार में व्रिदी होगी। सिंग राशी वालों अब आपको चारों तरफ से लाब ही लाब मिलने वाला है। भगवान शनीदेव की क्रिपा आपके उपर बन रही है। साथी साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोनती के साथ साथ वेतन व्रिदी के भी पूरे योग है। सिंग राशी वालों आपको बता दे कि भगवान शनीदेव की क्रिपा से अब आपके लिए धन प्राप्ती के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी। इसके साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा। जो लोग संतान प्राप्ती की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ती का सुख मिलेगा जिससे घर परिवार में खुश्याई खुश्या होंगी। दोस्तों आपको बता दे कि भगवान शनीदेव की गृपा से सिंग राशी वालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुश्यों की प्राप्ती होगी जिससे आपका जीवन बदल जाएगा कहना गलत नहीं होगा सिंग राशी वालों भगवान शनीदेव के आशिरवात से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में हैं जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है धनु राशी धनुराशी वालों को बता दे भगवान शनी देव की क्रिपा से अब आपको बहुत जल्द अच्छी खबर मिलने के योग बन रहे हैं जी हाँ दोस्तों आपको बता दे आपकी मेहनत का अब आपको फल मिलने वाला है आपको बता दे जो आपने मैनत की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा जिसे आपकी खुश्यों का ठिकाना नहीं रहेगा आपको बता दे आपके रुखे हुए कारे भगवान शनीदेव के आशिरवाद से अब समय पर पूरे होंगे आपको अपने परिवार्थ दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा आपको बता दे कि आप लोगों के उपर भगवान शनीदेव की असीम क्रिपा बनी हुई है और भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपके धन सम्मंद सभी जो कार्य है वो सब अब पूरे हो जाएंगे आपको धन प्रापति के अने को अवसर प्राप्त होंगे धन में खुब विदी होगी और अने प्रकार के लाब धन लाब और बड़ी-बड़ी सफलताएं अब आपको प्राप्त होने वाली है आपको बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा आपके उपर विशेश रूप स बन रही है। साथ ही साथ आपको बता दे जो लोग नौकणी करते हैं, उन्हें नौकरी में पदोनती के साथ-साथ वेतन वृधि के भी योग बन रहे हैं। आपको बता दे भगवान शनी देव की कृपा से धनु राशी वालों आपके जीवन की समस्त परेशानियों का अब अंत होगा और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां जिससे आपका जीवन बदल जाएगा इस लिस्ट में जो अगली रा कुम्ब राशी कुम्ब राशी वालों को बता दे भगवान शनी देव की कृपा से आपके जीवन में अब खुशियों का बंडार आने वाला है जी हां दोस्तों भगवान शनी देव आपके ऊपर बेहद प्रसन होने वाले हैं आपके जीवन में अब आपको बहुत बड़ी खुश्कबरी मिलने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जि हां दोस्तों आपको बता दे, कुम्ब राशिवालों आपने जो भी महनत की है उस महनत का अब आपको फल प्राप्त होने वाला है साथी साथ जो आपके रुकेवे कार्य है वो कार्य आपके सफलता पूर्वक वोण होंगे और साथी साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाब मिलेगा उनका व्यापार दिन, दुगना, राच, चौगना तरकी करेगा उनको हर तरफ से अब लाब ही लाब मिलेगा कुम्ब राशी वालों अब आपके जीवन में चारो तरफ से खुश्याई, खुश्याई आने वाली है भगवान शनीदेव आपके उपर बहत प्रसन है साथी साथ आपको बता दे, यदि आपका कोई पैसा रुका हुआ है वो पैसा भी आपको जल्दी वापस मिलेगा साथी साथ आपके व्यापार में जो भी रुकावटे आ रही है वे रुकावटे खतम होंगी और आपके जीवन में अब खुशियां होंगी कुम्ब राशी वालों आप अपने जीवन में एक नई खुशी का एसास मैसूस करेंगे भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा आपके उपर कुम्ब राशी वालों बन रही है समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में है इस समय का भरपूर लाब उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें जी हाँ दोस्तों जो अगली राशी है वो है मिथुन राशी दोस्तों मिथुन राशी वालों को बता दे भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा आपके उपर बन रही है आपके उपर आने वाले समय में नौकरी में पदोनती मिलेगी प्यापार में अचानक लाव मिलेगा और आर्थिक सिती मजबूत होगी सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे और परिवार में शांतीव आनंद का वातावरन रहेगा आपको कोई बड़ी खुशकबरी मिल सकती है भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे व्यावसाय में अचानक लाव होगा और अकस्मक धनलाब प्राप्ती के भी योग बन रहे है भगवान शनीदेव की क्रिपा से मितुन राशी वालों अब आपके जीवन में अपार खुश्यों की प्राप्ती होने वाली है जिससे आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां आएंगी साथी साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीतने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो ये योजना उनकी अविश्य ही सफल होने वाली है संतान प्राप्तिकावी सुख मिथुन राशी वालों अब आपको मिलने वाला है जिसे घर परिवार में खुश्यां ही खुश्यां होंगी कहना गलत नहीं होगा मिथुन राशी वालों भगवान शनीदेव के आशीरवाद से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में रहने वाला है समय का भरपूर लाब उठाएं और समय को हाथ से ना जाने दें जी हां दोस्तों ये थी वो खुश्य नसीब और भागेशाली राशियां जिनको भगवान शनीदेव के आशीरवाद से अब अपार खुश्यों की प्राप्ति होने वाली है इन राशी वालों के जीवन में अब होगी खुश्यां ही खुश्यां भगवान शनीदेव के आशीरवाद से इन राशी वालों को अपनी जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों भगवान शनी देव का अशीरवाद आप सब को प्राप्त हो दोस्तों आपसे अनुरोध है आप कमेंट बॉक्स में सची मन से जै शनी देव जरूर लिखी और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें